नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, होली एक ऐसा महान पर्व होता है जिसमें भारत के सभी लोग होली के पर्व को मनाते हैं। सभी जाति पाति धर्म उच्च नीच के भेदभाव को छोड़ करके सब लोग होली के त्योहार को आपसी गले मिल करके मनाते हैं। दोस्तों, होली के जो त्योहार है ये प्राचीन समय से चले आ रहे हैं। दोस्तों, होली में बहुत सारे ऐसे टोटके आजमाए जाते हैं, बहुत सारे ऐसे क्रिया किए जाते हैं जो कि बहुत ही हंड्रेड परसेंट सफल भी होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि होली के समय को शक्ति पर्व बोला जाता है। इस समय जितने भी तांत्रिक क्रिया किए जाते हैं, जितने भी उपाय किए जाते हैं, जितने भी तरीके को अपनाए किए अपनाए जाते हैं, साधना किए जाते हैं, ये सब सफल होते हैं। होली और दीपावली ये दो दिन को साधना करने के लिए, टोने टोटके करने के लिए रामबाण एवं अचूक दिन माना जाता है। आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे वीडियो से कुछ सीखने वाले जरूर हैं। वीडियो को छोड़ करके मत जाइएगा। देखिए दोस्तों, हमारा एक ही मकसद है, हम लोगों को साधारण से साधारण एवं अच्छे से अच्छे उपाय बताते हैं जिससे लोगों का भला हो, लोगों का आत्मा कल्याण हो। दोस्तों, पैसा कमाना हमारे इस चैनल का मकसद नहीं है। हमारा एक ही मकसद है, जनहित एवं जन कल्याण करना। दोस्तों, हम ज्यादा से ज्यादा अच्छे से अच्छे उपाय बताते हैं जिस उपाय से आप सब लोगों का भला हो, आप अब सभी लोगों का गरीबी मिटे। बहुत से लोग धनवान रहते हैं लेकिन उन्हें शारीरिक पीड़ा होती, तो हमारे वीडियो को देख करके शारीरिक पीड़ा से भी छुटकारा पा सकते हैं। कैसा भी आपके जीवन में तकलीफ हो, परेशानी हो, सबसे छुटकारा पा सकते हैं। तो होली के समय में ये जरूर उपाय करिए, आपको हंड्रेड परसेंट लाभ मिलेंगे। और एक काम जरूर करना, होली के समय में एक गुप्ता उपाय बताऊंगा। गुप्ता उपाय का मतलब है कि कुछ ऐसे सामग्री के बारे में बताऊंगा जिसे आपको अपने पास में रखना है। दोस्तों, इन सामग्री को रखने के बाद आप अमरत्व को प्राप्त कर लेंगे। कहने का मतलब है कि कोई आपके बाल बांका भी नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है, वीडियो को पूरा जरूर देखना है। वीडियो को आप आधे बीच में छोड़ करके जाते हैं तो कहना चाहूंगा, अधूरे ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होती है। और दोस्तों, जानकारी हमेशा काम आती, अभी नहीं तो बाद में चल करके काम आते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों, जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इस प्रकार की ज्ञान भरी अच्छे अच्छे जानकारी आप सभी दर्शकों को सीखने को मिलते हैं, देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, होली के दिन, जिस दिन पूर्णिमा पड़ रही है, जिस दिन होली जलना हो, होलिका माता का दहन करना हो, होलिका जलना हो, उस दिन ये चार कार्य आपको बिल्कुल ही नहीं करना है। पहला कार्य क्या है कि शाम के बाद घर में झाड़ू नहीं लगाना है। दोस्तों, क्यों झाड़ू नहीं लगाना है? क्योंकि होली के दिन माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं, क्योंकि होली के दिन पूर्णिमा तिथि में मनाते हैं और पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं। हमारे धर्मशास्त्रों में यह भी लिखा है कि होली के दिन अपने घर के पट को अर्थात अपने दरवाजे को बंद करके नहीं रखना चाहिए। जो व्यक्ति बंद करके रखते हैं ऐसे व्यक्ति के घर में माता लक्ष्मी नहीं जाती। और जो व्यक्ति अपने घर के पट अर्थात दरवाजे को खोल करके रखते हैं, माता लक्ष्मी के स्वागत के लिए एक लोटे जल, एक गुलाब का पुष्प अपने घर के मुख्य द्वार पे रखते हैं, तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में कभी निर्धनता नहीं आती। ऐसे व्यक्ति दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करते हैं। तो शाम के बाद में झाड़ू नहीं लगाना, झाड़ू लगाने से माता लक्ष्मी नाराज होती हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। और हाँ दोस्तों, आपको होली काष्ठ एक दिन, जिस दिन होलिका दहन करना हो उस दिन शाम के समय में जूते चप्पल आपको अपने घर के बाहर में नहीं रखना है, क्योंकि माता लक्ष्मी जिस घर के सामने में जूते चप्पल रखे जाए वहां पे प्रवेश नहीं करती। माता लक्ष्मी आने से ना आपके घर में धन दौलत आती, बल्कि दोस्तों आपके घर में भौतिक सुख शांति एवं सभी प्रकार के सुख सुविधा के साथ साथ सभी प्रकार के शांति की प्राप्ति होती है, सभी प्रकार के धैर्य आती हैं, सुख आती हैं, ऐश्वर्य आती हैं। तो जूते चप्पल घर में बाहर रखते तो माता लक्ष्मी आपके घर के पड़ से दरवाजे से ही वापस आ जाती हैं, बाहर आ जाती हैं, घर में प्रवेश नहीं करती। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए। और हाँ, घर के सामने में गंदगी मत रखना और इस दिन शराब मत पीना अगर आपके शरीर शुद्ध हो, क्योंकि माता लक्ष्मी इस दिन प्रत्येक मनुष्य को अंश प्रदान करती हैं। कौन सी अंश प्रदान करती हैं? तो भौतिक अंश। कौन से भौतिक अंश? अर्थात दोस्तों जो लक्ष्मी अंश कहे गए जिससे हमें धन की प्राप्ति होती है, ये प्रत्येक मनुष्य को प्रदान करती हैं। अगर जो व्यक्ति इस दिन शराब पीते हैं तो ऐसे व्यक्ति के जो लक्ष्मी अंश होते हैं वो समाप्त होते हैं, तो इससे आप जो तरक्की नहीं कर पाते। तो चलिए उपाय की ओर चलते हैं, कौन, कौन से ऐसे उपाय करना चाहिए जिससे आप सभी लोगों की तरक्की हो। दोस्तों कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय या फिर जय श्री राम लिखना न भूलना। जो व्यक्ति ओम नमः शिवाय लिखेंगे, जय श्री राम लिखेंगे, मैं माता रानी से प्रार्थना करूंगा, मैं होलिका माता से प्रार्थना करूंगा कि ऐसे व्यक्ति के आप बिल्कुल ही सभी प्रकार के कष्टों को हल लेना, ऐसे व्यक्ति को जल्द से जल्द धनवान बनाना, ऐसे व्यक्ति को जल्द से जल्द सफल बनाना। तो होलिका दहन के दिन आपको अपने घर का उतारा जरूर करना चाहिए, क्योंकि घर में बंधन हो जाते हैं, इसके कारण ही लोगों के अध्यात्म उन्नति नहीं हो पाते, लोगों से लक्ष्मी रुष्ट हो जाते हैं, लोगों के घर में धन आने का मार्ग बंद हो जाते हैं। तो किस प्रकार से घर का उतारा करना होता है ध्यान से सुनिए। इस प्रकार की जानकारी आप लाखों रुपए खर्च करेंगे फिर भी कोई भी व्यक्ति नहीं बताने वाले। दोस्तों हम आप सभी लोगों के जनहित एवं जन कल्याण के लिए इस प्रकार के उपाय बता रहे हैं और ये उपाय गुरु परंपरा से प्राप्त होती हैं, ये पुस्तकी ज्ञान से आपको कदापि नहीं मिलने वाला। तो आपको करना क्या है, एक मुट्ठी आपको राई लेना है, एक मुट्ठी राई लेना है और आपको आधा मुट्ठी सादे नमक लेना है, पीसा हुआ आप सादे नमक ले लीजिए और आपको थोड़ा सा सरसों का तेल उसमें डालना है।
अब इन तीनों सामग्री को लेना है और इसे दोस्तों आपको अपने घर से सात बार वार करना है, सात बार उतारा करना है, पूरे घर में इसे आपको सात बार घुमाना है। इसके बाद घुमाते हुए इसे जा करके जिस दिन होलिका दहन होनी है, जिस दिन होलिका माता जलनी है, उस दिन इन सारे सामग्री को जा करके होलिका माता में आपको डाल देनी है, जलते हुए होलिका माता में डाल देनी है। तो आपके घर में किए कराए लक्ष्मी का बंधन हो गए, घर में आपकी अलक्ष्मी आ गए, दरिद्रता आ गई, सब भस्म हो जाएंगे, खींच लेंगे। लेकिन ये सब उतारा करते समय एक काम जरूर करना है, आपको बोलना है कि हमारे घर में जितने भी नकारात्मक शक्ति हैं, जितने भी आसुरी शक्ति हैं, सब ये जो नमक है, राई है और ये सरसों का तेल है, इसमें आ जाए। इस प्रकार से प्रार्थना करते हुए आपको जाकर किसी होलिका माता जलते हुए होलिका की अग्नि में डाल देना, सारे चीज भस्मा हो जाएंगे। आपके घर में किए कराएं सब भस्मा हो जाएंगे। और आप देखना दोस्तों, आपके फिर उसी दिन से उसी टाइम से आपके घर हल्का लगना शुरू हो जाएंगे और दिन दुगनी रात चौगुनी आपके घर में जितने भी लोग हैं सब लोग तरक्की करेंगे। हम इस प्रकार के उपाय इसलिए बताते हैं ताकि आप सब लोग ज्यादा से ज्यादा उन्नति करें, ज्यादा से ज्यादा आप सब लोग जो है धनवान बने। इसके बाद दोस्तों बहुत से लोग हमें कमेंट करते हैं कि दोस्तों दोस्तों कि गुरुजी हमें भय बहुत लगता है, हम कर्ज से निजात पाना चाहते हैं, हमारे सर पे कर्जे का भार बहुत है। अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपके सर पे कर्जे का भार है और आप इसे जल्द चुकाने में समर्थवान हो, किसी न किसी माध्यम से आपको ऐसा धन प्राप्त हो जिससे आप कर्जे से छुटकारा पा जाएं, तो एक काम जरूर करना इस दिन। इस दिन आप जो है नरसिंह स्तोत्र का पाठ करना। और कितने पाठ करना है दोस्तों, ऐसा माना जाता है इक्यावन अगर नरसिंह स्तोत्र का पाठ करें तो एक ही दिन में कर्ज से मुक्ति पाने का आपको निजात मिल जाएंगे। ये फिर आप चाहें तो इस दिन ऋण मोचन जो स्तोत्र होते हैं आप इनका भी पाठ कर सकते हैं। हनुमान ऋण मोचन आते हैं, आप इनका भी पाठ कर सकते हैं, क्योंकि हनुमान जी महाराज के भी पंचम स्वरूप में नरसिंह जी आते हैं। दोस्तों अगर आप जो है घर में आपके ऐसे सदस्य हैं जो कि बार बार बीमार पड़ते हैं, समझ में नहीं आ रहे हैं कि उनका उपचार किस प्रकार से अब किया जाए, सभी प्रकार के आपने पैसा लगा चुके हैं या फिर मनवांछित नौकरी प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं, या फिर बच्चे को नजर दोष लग जाते हैं, तो एक काम जरूर करिए, होली के दिन, होलिका के दिन, जिस दिन होलिका माता जलनी हो उस दिन सात बार जिसके शरीर में रोगग्रस्त हो, रोग ठीक नहीं हो रहे, तो सात बार आपको सात गोमती चक्र लेना है, सात बार उतारा करना है। ये फिर जो लोग मनवांछित नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति सात बार अपने शरीर से गोमती चक्र का उतारा करे और इसे जा करके जलते हुए आपको होलिका माता की अग्नि में डाल देना और सात परिक्रमा होलिका माता के कर लेना और थोड़ी सी राख होलिका माता के आपको ले आना है और इस राख को थोड़ी थोड़ी मात्रा सात दिनों तक आपको खाना है। तो आपको जो नौकरी सोच करके रखें वह नौकरी प्राप्त होगा। जो लोग बीमार पड़े हैं, बीमार ठीक नहीं हो पा रहे हैं, बीमारी पकड़ में नहीं आ रहे, वो बीमारी भी धीरे धीरे स्वस्थ होना शुरू हो जाएंगे। सात दिन में आपको अच्छे आराम मिल जाएंगे।
और जो लोग जैसे कि परेशान रहते हैं, बहुत सारी समस्या को लेकर के परेशान रहते हैं, घर में किसी भी प्रकार का कला कलेश उत्पन्न हो जाते हैं, घर में लक्ष्मी नहीं आ रहे, थोड़ी थोड़ी होली की जो राख है वो जो छिड़कना शुरू कर दीजिए। घर में सभी स्थान पे छिड़किए थोड़ा थोड़ा, तो घर में नकारात्मक शक्ति वो भस्मा हो जाएंगे और आपको अनेकों प्रकार के लाभ मिलेंगे। चलिए एक उपाय और बताता हूं आकस्मिक धन प्राप्ति करने के लिए। तो जो लोग आकस्मिक धन की प्राप्ति करना चाहते हैं होली के दिन, तो इसके लिए एक काम आपको करना है। आकस्मिक धन प्राप्ति करने के लिए करना क्या है, आपको एक पान का पत्ते लेना है और पान के पत्ते में आपको दो फूल वाला लौंग डालना है, दो फूल वाला लौंग डालना है और इसके बाद दोस्तों पान के पत्ते को आपको फोल्ड कर लेना है। इसके बाद आपको मनोकामना बोलना है, जो भी आपकी विशेष मनोकामना हो वह मनोकामना इसे फोल्ड करिए पान के पत्ते को और इसे आप जो है अपने दाहिने हाथ में, दाहिने हाथ की जो मुट्ठी उसमें बांध करके रख लीजिए और सात बार होलिका माता की आपको परिक्रमा करना है। परिक्रमा करने के बाद एक मैं मंत्र बता रहा हूं, इस मंत्र को बोल देना और ये जो पान है, लौंग है, जो आपने मुट्ठी में बांध करके रखें, इसे जलते हुए अग्नि में डाल देना है। मंत्र इस प्रकार से है, मम मनोरथ पूरय पूरय स्वाहा, मम मनोरथ पूरय पूरय स्वाहा। मम के पहले में आपको दोस्तों जैसे कि जो अब के मनोरथ हैं वह मनोरथ बोलना, इच्छित नौकरी बोलना, मम इच्छित नौकरी मनोरथ पूरा पूरा स्वाहा, इस प्रकार से भी बोलते हुए आप जो है होलिका माता की अग्नि में डाल सकते हैं। या फिर आप जो है अपने मनोरथ बोल दीजिए, फिर आपको मम मनोरथ पूरा पूरा स्वाहा इस प्रकार बोलते हुए पान के पत्ते और दो लौंग रखें, इसे आपको होलिका माता की अग्नि में डाल देना है। तो इससे मनोकामना की पूर्ति होता है, मनोरथ की पूर्ति होता है। तो होली के दिन ये उपाय जरूर करिए, आपको बहुत लाभ मिलेंगे। दिन दुगनी रात चौगुनी आपकी तरक्की होंगे और ऐसा समय हाथ से मत जाने देना, क्योंकि दोस्तों साल भर में ऐसा समय मिलते हैं और इस प्रकार के तांत्रिक उपाय हम जो वीडियो में ज्योतिष उपाय बताए हैं, तांत्रिक उपाय बताए हैं, ये आपको हंड्रेड परसेंट लाभ देते हैं, आपकी काफी ये तरक्की कराने का काम करेंगे। अगर हमारे वीडियो से आपको तनिक भी सीख मिली है तो दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करना, हो सकते हैं छोटे से शेयर किसी की जिंदगी को संवार दें। तो आज की जानकारी बस इतना ही दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।